हलो दोस्टो आपका स्वागत है मोटर अक्टीन में मेरा नाम है राट सिथरानी और आज मैं बात करने वाला हूँ मारूती वैगना 2019 के स्पेसिफिकेशन्स, डिमेंशन्स, वेट एंड एम्ट आएगा की नहीं अल डीटेल्स तो ये एक exclusive वीडियो है, देखिए से एंग तक to understand everything about the car दोस्टो कल ही मैंने एक वीडियो बनाए आपके लिए on the वैगना जिसमें इसके सारे images आगे दिखती कैसी है बार से, side से कैसे लगती है, अंदर से क्या looks है इसके सब कुछ वहाँ पे मैंने cover किया था, तो अगर आपने वीडियो नहीं दिखा है, तो मैं आपको encourage करता हूँ नीचे जाईए on the meta description वहाँ पे जाकि ये वीडियो देख लीजिए और instead of that मैंने एक और एक link चोड़ा है offmotorokteen.com वहाँ पे जाईए आपको वैगिनार के सारे वीडियो मिल जाएंगे with all detailed pictures in text also तो अब समझते की वैगिनार में क्या नया है और हम ये वीडियो क्यों कर रहे हैं? वैगिनार का जो ब्रोशर है वो leak हो गया है आज और company की जो weight है उस गाड़ी की उसके dimensions क्या है उसकी length breath क्या है साथ में उसमें engines के आने वाले AMT या manual सब दिया हुआ है अब इस गाड़ी का launch है 23 जन्वरी को और फिलहाल जो ब्रोशर आया है उसमें clearly बता रहा है कि ये जो नहीं गाड़ी आने वाली है इसका वजन कम होगा by 65 kg जो outgoing wagon आर्थी उसका weight था somewhere about 870 kg और ये गाड़ी का वजन होगा for the base model 805 kg यानि कि ये 65 kg lighter है than the outgoing car despite the fact कि ये उस गाड़ी से ज़्यादा लंबी है चौड़ी है और height कम है पर wheelbase भी increase हो गया है गाड़ी की length बढ़ गई है लगबग by 55 mm इसका wheelbase बढ़ गई है निकि दो आगे और पीछे के पाईये का जो distance है वो बढ़ गया है by about 35 mm जिसके कारण जो interior space है वो increase हो गई रहेगी for sure अब इस गाड़ी में सबसे बड़ा सवाल आता है कि petrol engine है CNG engine है या CNG इज़र भी नहीं है तो फिलहाल जितना हमें समझ मैं रहे है CNG शायर offer नहीं किया जाएगा वागनार आएगी with a 1-liter petrol engine जो आएगी LXI, VXI, VXI option variants में और ये engine में top end VXI option में आपको मिलेगा AGS यानि की AMT technology मिलेगी इसमें 1-liter engine producing close to 68 bhp of power 90 Nm of torque 5-speed manual transmission और 5-speed AMT भी है वही पे एक नया introduction रहेगा मारूती की सरफ से a new Wagon R engine, finally बहुत सालों बाद एक जादा powerful engine आएगी on the Wagon R ये देगी 1.2-liter की producing close to 80 bhp of power and 130 Nm of torque यानि की जो Ignis, Swift, Balino, Desire की जो petrol engine है वो Wagon R में आगी यानि की इसकी performance would be much better than the outgoing car और ये जो नया engine रहेगा, मेरे हिसाब से this will be interesting to watch out और जो private car buyers are जिनको जादा better performance ये, this wagon R could be their choice इसमें आपको 5-speed manual and 5-speed AMT आएगा इस 1.2-liter में आपको आएगा VXI, VXI option and ZXI variants के option मिलेंगे अब दोस्तों कहान या तो खतम नहीं होगी, हमें आपको और बहुत कुछ बताना है about this car अगली चीज जिसकी तरफ हम बढ़ने वाले हैं, that is the tire size जो Wagon R पहले थी यार जो currently अभी भी बिकरी है Wagon R उसकी tire size की width है 155 mm और वो 14 inch की wheels आते हैं इसमें 165 mm का width आएगा with 14 inch wheels पर I am not sure कि इसमें alloy wheels आएंगे या नहीं तो इसकी वज़े से ये गाड़ी directly Santro से compete कर पाएगी Indian market में और उससे बहतरीन performance दे पाएगी अगर आप देख रहे हैं between a Santro and a Wagon R only अब इस गाड़ी की price है कि somewhere between 4 to 6, 6 and a half lakh rupees और mostly इसमें CNG शायद थोड़ा लेट है and at the same time जो LPG है वो भी जारा करके offer कर दिया जाएगा on the new Wagon R दोस्तों तो this means the market will be exploding with a lot more options from the Maruti brand और Wagon R जो है बहुत ही famous गाड़ी रही है क्योंकि क्या sales और है उसके मतलब normal car buyers, Uber, Ola आजकल तो काली पिली टाक्सी में भी काफी सारी वागिनार आ गई है मॉंबई में तो there are there's a lot of demand for this vehicle in the market और वागिनार मारुती continue करेगी sell करना तो इसमें features extra क्या है मैंने पिछले वीडियो में बता है पर मैं quick recap देताऊ features में steering mounted audio controls, new instrument cluster, touchscreen system जिसमें reverse parking sensors आएंगे आपको तो चारो power windows मिलेंगे इस गाड़ी में 14 inch के wheels and at the same time headrests जो है fixed रहेंगे आगे दो पीछे दो they cannot be adjusted by any chance तो यह था एक quick video on the Maruti Wagon R 2019 और यह थे उसके detailed specifications जो हम आप तक पहुंचाना चाहते थे 23 जनवरी को इस गाड़ी का launch है and we are expecting to show you the whole car तो हम वो गाड़ी का वीडियो बनाएंगे आपके लिए so stay tuned with us till then तो आज के लिए बस अतना ही दोस्तों इस वीडियो को तुरांथी like कर लीजे और share करेंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा subscribe तो आपने किया हुआ है मुझे instagram पे भी follow कीजे हमारा handle ismotor octane facebook पे भी होई है twitter पे भी है तो अगर आप कोई भी और social media handle यूज़ करें facebook, instagram, twitter हमें वहाँ पे जाके follow कीजे ताकि आप हमारा साथ बने रहे for day to day information मिलेंगे कल फिर से with an all new video जै हिंट वंदे मातरम